इसके पहले हम लोगों ने ओलंपिक के बारे में पढ़ लिया था। ओलंपिक का फर्स्ट पैट फर्स्ट टॉपिक पढ़ लिया था। उसके आगे सेकंड टॉपिक हम लोग पढ़ेंगे, जहाँ से नाम है ओलंपिक का मशाल। और विविध में खेल कूद में ये महत्वपूर्ण होता है और हम ये प्रयास करेंगे कि हम एक विस्तृत महत्वपूर्ण तथ्यों के साथ अध्ययन कर ले, ताकि भविष्य में अगर खेल से प्रश्न आए तो आपके पास छूटने ना पाए। ओलंपिक को प्राय आप जानते हैं, ओलंपिक ऐसा खेल है जहाँ से लगातार परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते हैं, बने रहते हैं। तो महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज हस्तलिखित नोट के साथ मैं दुर्गेश जायसवाल अपने यूट्यूब चैनल ई लर्निंग विद दुर्गेश पे, आप, आप फेसबुक पेज ई लर्निंग विद दुर्गेश पे इस वीडियो को देख रहे हैं। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, अंत तक बने रहिएगा। इस बात की गारंटी है कि आपकी परीक्षा में ओलंपिक से प्रश्न कभी गलत नहीं होंगे। आइए हम देखते हैं ओलंपिक में मशाल के बारे में देखते हैं मशाल क्या है। तो ओलंपिक मशाल ओलंपिक खेलों का एक अभिन्न अंग है। जैसे अगर हम ओलंपिक मशाल की बात करें तो ये जो ओलंपिक मशाल है ये ओलंपिक खेल का एक अभिन्न अंग माना जाता है। अगर आधुनिक ओलंपिक खेल के मशाल की प्रज्वलित करने की जो परंपरा है वो 1936 के बर्लिन ओलंपिक से प्रारंभ हुई। मतलब वर्तमान समय में या आधुनिक समय में जो मशाल जलाने की प्रक्रिया है ओलंपिक में वो 1936 में बर्लिन से इसकी प्रारंभ हुई। इस परंपरा की शुरुआत 1936 में बर्लिन से हुई थी। तो प्राय पूछा जाता है कि प्रश्न की ओलंपिक मशाल जाने की जो प्रथा थी या प्रचलन था ये कब से शुरू हुआ, तो बर्लिन से हुआ। कब हुआ? 1936 से हुआ। और आगे देखते हैं, खेल आरंभ होने के पहले कुछ दिन पूर्व रिले मशाल एथेंस स्थित पवित्र हेरा मंदिर में लाई है और सूर्य की किरणों से प्रज्वलित की जाती है। शायद आप प्रथा को पता होगा, ये सूर्य किरणों द्वारा सूर्य किरणें पड़ती हैं तो प्रज्वलित होती हैं। कहाँ पे होता है? हेरा मंदिर होता है। हेरा मंदिर कहाँ पे है? यह है एथेंस में है। रिले जिसे कहते हैं रिले मशाल, रिले मशाल कहाँ लाई जाती है? पवित्र हेरा मंदिर में लाई जाती है और सूर्य किरणों से प्रज्वलित की जाती है। आगे बढ़ते हैं, फिर ये जो ये रिले रेस होता है, यह रिले रेस के माध्यम से आयोजन स्थल तक लाई जाती है। फिर रिले जो रेस होता है उसके वहाँ से जहाँ पे ओलंपिक का आयोजन होता है वहाँ तक इसे लाई जाती है। इस मशाल को स्टेडियम मशाल को प्रज्वलित किया जाता है। जो ये मशाल होती है जो हेरा मंदिर से इस मशाल को जलाई जाती है वो एथेंस की, और जब यहाँ पर लाई जाती है तो जो खेल का स्टेडियम के अंदर जो मशाल होती है उस मशाल को प्रज्वलित जो मशाल होती है रिले मशाल उससे जलाई जाती है। ठीक है, ये था हमारे मशाल संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य। अब आगे पढ़ते हैं ओलंपिक पदक के बारे में। ओलंपिक पदक क्या है? ओलंपिक खेलों के विजेताओं को तीन प्रकार के पदक दिए जाते हैं। आपको ही पता होगा, गोल्ड, ठीक, पहले तो है सिल्वर पदक जिसको बारे आप जानते होंगे। तो यह साठ मिमी वृत्त में, साठ मिलीमीटर वृत्त में तीन मिलीमीटर मोटा होता है। यह 925 ग्रेड चांदी का बना होता है। नाम होता है स्वर्ण पदक, ग्रेड चांदी का बना होता है। फिर आगे देखते हैं जिस पर 6 ग्राम सोने की परत होती है। यहाँ से लिए महत्वपूर्ण है। इसमें क्या होती है, छः ग्राम छः ग्राम सोने की परत चढ़ी होती है। ध्यान से देखिएगा, 925 ग्रेड चांदी का बना होता है कौन सा स्वर्ण पदक, और उसमें छह ग्राम सोने की परत चढ़ी होती है। आगे बढ़ते हैं, रजत पदक के बारे में जानते हैं। यह 925 ग्रेड चांदी का बना होता है जो 60 मिलीमीटर वृत्त में और 3 मिलीमीटर मोटा होता है। ठीक, ये चांदी का बना होता है, 925 ग्रेड का बना होता है और इसमें 3 मिलीमीटर ये मोटा होता है। कांस्य पदक की बात करें तो पूर्व पूर्णतः कांस्य में सत्तानवे परसेंट कॉपर होता है, पाँच परसेंट टीन होता है और ढाई परसेंट जिंक का बना होता है कांस्य पदक। ठीक है, तो ये था ओलंपिक के पदक के बारे में, फिर ओलंपिक मशाल के बारे में। आगे हम लोग पढ़ते हैं कि अधिकृत ओलंपिक गान क्या है। अधिकृत जो है ओलंपिक का वो गान क्या है। तो प्रख्यात यूनानी कवि कोस्टिस पालमास ने अठारह सौ तिरानवे में ओलंपिक का स्तोत्र गान की रचना की थी। यूनानी संगीतकार स्पाइरोस सामरास ने अठारह सौ छियानवे में इस स्तोत्र गान को संगीतबद्ध किया था। ये आपके लिए महत्वपूर्ण है, बड़ी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है और छोटे परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन जब हम लोग पढ़ रहे हैं तो कोई चीज़ अच्छे से पढ़ ली जाए, इसलिए हमने आपको इस नोट्स में सम्मिलित कर दिया। वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति आई ओ एस ने चौवनवें सब में इस रचना को अधिकृत ओलंपिक गान के रूप में स्वीकार किया गया। उन्नीस सौ साठ में शीतकालीन ओलंपिक स्क्वा वैली में पहली बार इसे गाया गया। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, स्क्वा ओलंपिक में सबसे पहली बार इसे क्या किया गया, गाया गया। कब गाया गया? उन्नीस सौ साठ में। उन्नीस सौ अट्ठावन में चौवनवें शब्द में इसे रचना को अधिकृत ओलंपिक गान के रूप में स्वीकार किया गया। यह गान प्रत्येक ओलंपिक खेल के उद्घाटन और समापन समारोह प्रस्तुत किया जाता है। यह जो गान होता है ये ओलंपिक की शुरुआत में, प्रारंभ में और समापन में, दोनों समय इसको क्या किया जाता है, प्रस्तुत किया जाता है। आगे देखते हैं, ग्रीक भाषा में रचित या लिपिबद्ध इस गान का अनुवाद किया गया है। ठीक, ग्रीक भाषा में रचित एवं लिपिबद्ध इस गान का अंग्रेजी में अनुवाद भी किया गया है। अगर आइए जानते हैं ओलंपिक खेलों से जुड़े महत्वपूर्ण अन्य तथ्यों के बारे में हम लोग जानते हैं, पढ़ने का प्रयास करते हैं। तो ओलंपिक के महत्वपूर्ण तथ्य क्या क्या है, आइए उनमें ही देख लेते हैं। ओलंपिक चार्टर अठारह सौ चौरानवे में संकलित किया गया है। एडवर्ड ओलंपिक 1920 से ओलंपिक खेलों का शपथ ग्रहण से परंपरा प्रारंभ हुई है। उन्नीस सौ बीस से ओलंपिक खेलों में क्या हुआ, शपथ ग्रहण की परंपरा का भी शुरुआत किया गया है। आगे देखते हैं, मेजबान देश का कोई एक प्रतिष्ठित खिलाड़ी समस्त प्रतियोगी खिलाड़ियों के प्रतिनिधि के रूप में शपथ ग्रहण करता है। ठीक है, हम लोगों ने देखा कि यहाँ पे कि मेजबान देश का कोई एक प्रतिष्ठित खिलाड़ी होता है, समस्त प्रतियोगी खिलाड़ियों के प्रतिनिधि के रूप में शपथ ग्रहण करता है। मैक्सिको ओलंपिक उन्नीस सौ अड़सठ में, मैक्सिको ओलंपिक उन्नीस सौ अड़सठ में ओलंपिक खेल समारोह में शुभंकर की परंपरा शुरू हुई थी। एक प्राय प्रश्न पूछा जाता है कि किस ओलंपिक का शुभंकर कौन था, तो इसकी जो प्रथा थी उन्नीस सौ अड़सठ शुरू हुई थी, कहाँ से, मैक्सिको। तो मैक्सिको ओलंपिक से ओलंपिक के शुभंकर की प्रथा की प्रारंभ हुई थी। ओलंपिक खेलों का टीवी पर विस्तृत प्रसारण 1960 रोम ओलंपिक खेल से प्रारंभ हुआ। जो ओलंपिक खेल का टीवी प्रसारण होता है उसकी जो प्रारंभ हुआ था ये 1960 के रोम से प्रारंभ हुआ। ओलंपिक के उद्घाटन समारोह में मार्च पास्ट में यूनान की टीम सबसे आगे एवं मेजबान टीम सबसे पीछे रहती है। ध्यान दीजिएगा कि जब भी ओलंपिक का आयोजन किया जाता है तो ओलंपिक उद्घाटन समारोह में मार्च पास्ट में यूनान की टीम सबसे आगे होती है और जो मेजबान टीम मतलब जिस देश में आयोजन होता है वो सबसे पीछे रहती है। ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण पॉइंट है, ये आपके महत्वपूर्ण था। फिर था अन्य टीमों का क्रम अंग्रेजी वर्णमाला क्रम के अनुसार निश्चित होता है। उसके बाद जो अन्य टीम होते हैं उनकी जो स्थिति होती है वो अंग्रेजी वर्णमाला ए से लेकर जेड तक के जो क्रम अल्फ़ाबेट होते हैं उन अल्फ़ाबेट क्रम के अनुसार निर्धारित की जाती है। म्यूनिक ओलंपिक वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में फिलिस्तीन आतंकवादी हमले से ग्यारह इजरायली एथलीट मारे गए थे। म्यूनिक ओलंपिक वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में फिलिस्तीनी आतंकवादी हमले में ग्यारह इजरायली एथलीट मारे गए थे। ये महत्वपूर्ण है। और पेरिस ओलंपिक उन्नीस सौ से महिलाओं ने भी ओलंपिक खेलों में प्रतिभाग करना प्रारंभ किया। ये प्रश्न आपके थोड़ा सा महत्वपूर्ण है कि महिलाओं ने ओलंपिक खेल प्रतिभाग करना कब शुरू किया या महिलाएँ ओलंपिक खेल में कब से भाग लेने लगी। तो पेरिस ओलंपिक से जो उन्नीस सौ में हुआ था तब से महिलाओं ने भी इसमें प्रतिभागी शुरू किया था। फिर आगे हम लोग देखेंगे लंदन ओलंपिक 2012 में सऊदी अरब, कतर एवं ब्रुनेई में पहली बार महिला एथलीट भेजे। लंदन ओलंपिक 2012 में एक बात महत्वपूर्ण है कि सऊदी अरब, कतर एवं ब्रुनेई ने पहली बार महिला ओलंपियाड को या महिला एथलीट को उन्होंने भेजा था। ओलंपिक खेलों में सर्वाधिक, आइए महत्वपूर्ण बातें हैं, यहाँ से परीक्षा में प्राय प्रश्न पूछे जाते हैं, उनको भी हम लोग नोट डाउन कर लेते हैं। इसकी स्क्रीनशॉट आप सुरक्षित रखिएगा और इसकी जो पीडीएफ है आपको पेड क्लास में मिल चुकी होगी, नहीं मिली होगी तो टेलीग्राम ऐप इंस्टॉल करेगा, सर्च करेगा Durgesh Sir, बिना स्पेस के जुड़िएगा ई लर्निंग में दुर्गेश से। और बेहतर लगे तो वीडियो को अपने साथियों को शेयर भी कर दीजिएगा। पेड क्लास में रहिएगा तो <clears throat> एक ही ओलंपिक में सर्वाधिक स्वर्ण जीतने का रिकॉर्ड यूएसए के पुरुष तैराक माइकल फेल्प्स के नाम है। ये काफ़ी महत्वपूर्ण है और बहुत बार पूछा गया प्रश्न है। एक ही ओलंपिक में सर्वाधिक स्वर्ण जीतने का रिकॉर्ड अमेरिका के मतलब यूएसए के पुरुष तैराक माइकल फेल्प्स के नाम है। बीजिंग ओलंपिक 2008 में बीजिंग ओलंपिक 2008 में गोल्डन शार्क के नाम से मशहूर फेल्प्स ने तैराकी की विभिन्न स्पर्धाओं में कुल आठ स्वर्ण पदक जीते थे। इन्हें एक उपनाम में मिला है गोल्डन शार्क का। तो कहाँ के थे? ये यूएसए के हैं। इनका नाम क्या है? Michael Phelps. ये बीजिंग ओलंपिक 2008 की बात है। इन्हें गोल्डन शार्क के रूप में इन्होंने एक ही खेल में माने एक ही सीजन ओलंपिक में आठ स्वर्ण पदक जीते थे विभिन्न तैराकी में। पूर्व में यह रिकॉर्ड, इसके पहले यह जो रिकॉर्ड था यूएसए के पुरुष तैराक मार्क स्पिट्ज का था। किसका था? स्पिट्ज का था। ठीक है, म्यूनिक ओलंपिक उन्नीस सौ बहत्तर में स्पिट्ज ने तैराकी की विभिन्न स्पर्धाओं में सात पदक जीते थे। स्पिट्ज जो थे उन्नीस सौ बहत्तर में, जिसमें इजरायली एथलीट मारे गए थे फिलिस्तीन आतंकवादियों के से, तो सात स्वर्ण पदक उन्होंने नाम किया था और इनका रिकॉर्ड तोड़कर आठ स्वर्ण पदक जीतने का रिकॉर्ड बीजिंग दो हज़ार आठ में। आइए आगे देखते हैं। समग्र रूप से सर्वाधिक ओलंपिक पदक जीतने का रिकॉर्ड ही माइकल फेल्प्स के नाम है। और पूरी पदक के रूप में देखा जाए तो समग्र रूप से ओलंपिक पदक जीतने का रिकॉर्ड भी माइकल फेल्प्स के नाम ही है। फिर आते हैं, फेल्प्स ने वर्ष 2004 से 16 के मध्य संपन्न ओलंपिक में तेईस स्वर्ण, चार सोलह तक तेईस स्वर्ण, तीन रजत और दो कांस्य सहित कुल 28 पदक जीते थे। ये महत्वपूर्ण है, इसकी स्क्रीनशॉट रख लीजिएगा, हो सकता है आपके परीक्षा में ये काम आ जाए। सर्वाधिक ओलंपिक स्वर्ण तेईस, व्यक्तिगत स्पर्धाओं में सर्वाधिक ओलंपिक पदक सोलह जीतने का रिकॉर्ड भी माइकल फेल्प्स के नाम है। सर्वाधिक ओलंपिक स्वर्ण तेईस ठो, ये भी जीतने का नाम इन्हीं के नाम है। व्यक्तिगत स्पर्धाओं में सर्वाधिक ओलंपिक पदक सोलह, ये भी इन्हीं के नाम है। तो माइकल फेल्प्स के रिकॉर्ड पदक तालिका में काफ़ी महत्वपूर्ण है और परीक्षा में पूछे जाने योग्य भी है। आगे देखते हैं, पूर्व में यह रिकॉर्ड संयुक्त सोवियत संघ की महिला जिम्नास्ट लारिसा लातिनिना के नाम था, जिन्होंने वर्ष उन्नीस सौ छप्पन से चौंसठ के मध्य चौदह व्यक्तिगत और चार टीम ओलंपिक पदक जीते थे। यहाँ पे इन्होंने क्या है, सर्वाधिक ओलंपिक पदक सोलह, ठीक है, व्यक्तिगत स्पर्धाओं में इन्होंने सोलह किया। फिर लारिसा लारिसा लाइनिना ओलंपिक खेल में सर्वाधिक स्वर्ण पदक जीतने वाली महिला भी। अगर महिला की बात करें तो रूस सोवियत सोवियत संघ रूस की लारिसा लातनीना ही है महिला में स्वर्ण पदक ओलंपिक स्वर्ण पदक जीतने वाली। इन्होंने जिम्नास्टिक में कुल नौ स्वर्ण पदक जीते। इन्होंने जिम्नास्टिक में कुल कितने, जिम्नास्टिक में कुल इन्होंने नौ स्वर्ण पदक जीते हैं। आगे देखते हैं, किसी भी ओलंपिक में किसी भी ओलंपिक में एक देश द्वारा सर्वाधिक ओलंपिक स्वर्ण पदक जीतने का रिकॉर्ड अमेरिका के नाम है। ठीक है, किसी भी ओलंपिक में एक देश द्वारा सर्वाधिक ओलंपिक स्वर्ण पदक जीतने का रिकॉर्ड भी अमेरिका के नाम है। लॉस एंजल ओलंपिक उन्नीस सौ चौरासी में अमेरिका ने कुल तिरासी स्वर्ण पदक प्राप्त किए थे। लॉस एंजल्स ओलंपिक उन्नीस सौ चौरासी में अमेरिका ने तिरासी एट्टी थ्री स्वर्ण पदक प्राप्त किए हुए थे। सर्वाधिक चार बार ओलंपिक का आयोजन, खेल का आयोजन अमेरिका में उन्नीस सौ चार में, उन्नीस सौ बत्तीस में, उन्नीस सौ चौरासी में, उन्नीस सौ छियानवे सर्वाधिक बार ओलंपिक खेल का मेजबानी आयोजन करने वाला जो देश है वो कौन है? अमेरिका है। आगे देखते हैं, सर्वाधिक बार ओलंपिक खेलों की मेजबानी करने वाला शहर। अगर शहर की बात करें कि सबसे ज़्यादा ओलंपिक खेल का मेजबान शहर कौन सा रहा तो वह आपका लंदन रहा। क्या रहा आपका? लंदन। लंदन में उन्नीस सौ आठ, उन्नीस सौ अड़तालीस, दो हज़ार बारह में ओलंपिक खेलों का आयोजन किया गया है। ठीक है, अब आगे आते हैं, ओलंपिक एवं भारत का क्या संबंध है, इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, उसके बारे में भी जान लेते हैं।
और इनके महत्वपूर्ण रिकॉर्ड को भी पढ़ लेंगे। तो इसके बाद हम लोग आगे की वीडियो में पढ़ेंगे, क्योंकि इसे दो से तीन पार्ट में पढ़ेंगे ताकि वीडियो काफ़ी लंबा ना होने पाए। तो इसके बाद जो हम लोग को पढ़ना है उसका क्या नाम है, ओलंपिक एवं भारत। तो ओलंपिक और भारत के लिए इसके बाद की वीडियो का इंतजार करेंगे। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप लोग को। इसकी स्क्रीनशॉट रख लीजिएगा, हो सकता है आपके लिए महत्वपूर्ण और परीक्षा उपयोगी हो। तो चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आप लोग का। और जी ओलंपिक पदक से शुरू किया था हम लोगों ने, ओलंपिक मशाल से। तो यहाँ से आप इसकी एक बार तैयार कर लीजिएगा, बार बार वीडियो को देख से दो बार देख लेंगे तो आपको जो महत्वपूर्ण तथ्य लगेगा उसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा कॉपी में, उसकी स्क्रीनशॉट रख लीजिएगा, हो सकता है आपकी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण काम आ जाए। चलिए अंत तक वीडियो बने रहिए, बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो को अपने सभी साथियों को शेयर कर दीजिएगा और ई लर्निंग विद दुर्गेश से जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद, जय भारत।